फ्रेंड्स, Arjun Construction में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि आप जो अपना मकान बनाते हैं तो वो आप जब भी किसी कॉन्ट्रैक्टर को ठेका देते हैं तो आप इस बात की जानकारी कर लें कि कंस्ट्रक्शन जो है वो आप इस बात की जानकारी कर लें कि कंस्ट्रक्शन में जो स्ट्रक्चर तैयार करने का और साथ में दीवार का जो प्लस्तर का जो काम है वो लेबर रेट क्या होता है। तो वो है लगभग एक सौ अस्सी रुपये से लेकर ढाई सौ रुपया तक का जो ये जो स्क्वायर फुट है, मतलब स्क्वायर फुट के हिसाब से पैमाइश होगा तो एक स्क्वायर फुट का एक सौ अस्सी रुपया से लेकर ढाई सौ रुपया तक का इसका रेट है। अब आप सोच रहे होंगे कि एक सौ अस्सी रुपया और ढाई सौ रुपया में रेट का बहुत अंतर है। तो मैं आपको बताऊँ कि जो एक सौ अस्सी रुपया का रेट है वो गांव या छोटा कस्बों का रेट है, क्योंकि वहाँ जो गांव में है वो मज़दूर कम रेट में मिल जाते हैं, लेकिन बड़े शहरों में लेबर मिस्त्री महंगे रेट में मिलते हैं, इसलिए शहर का रेट महंगा होता है। अब मैं आपको बतला रहा हूँ कि जो एक सौ साठ रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये स्ट्रक्चर स्क्वायर फुट है, वो इसमें ठेकेदार आपको क्या-क्या काम करके देगा और क्या सामान ठेकेदार का रहेगा। तो दोस्तों, ठेकेदार का इस रेट में चुनाई, प्लस्तर अंदर बाहर करेगा, लेंटर में सेटरिंग, वाइब्रेटर, वाइब्रेटर और ये कंस्ट्रक्शन मिक्सर मशीन, तसला, फावड़ा, बांस, चाली, बल्ली, रस्सी, लेबर, मिस्त्री, ये सब सारी चीज़ें जो होगी वो ठेकेदार की होगी। फ्लोर के ऊपर कच्ची रोड़ी तोड़ कर देगा। जो लेंटर डलता है तो उसके ऊपर जब आप उसके ऊपर जो पत्थर लगवाएंगे या फ्लोरिंग टाइल लगवाएंगे तो उससे पहले उस पर कच्ची रोड़ी तोड़ी जाती है, तो वो जो है वो ठेकेदार उसी रेट में आपको तोड़ के देगा। किचन का स्लैब का रेट 50% अलग से चार्ज लगाएगा। जैसे आप जो किचन में स्लैब डलवाते हैं या आपको मर्जी है कि आप कमरे में भी स्लैब डलवा सकते हैं, तो उसका रेट जो हो जाता है वो 50% हो जाता है। जितना जितना रुपये स्क्वायर फुट है आपका उससे वो आधा पैसा लेगा, लेकिन उस स्लैब का भी वो प्लस्तर और लेंटर में जो भी सामान लगेगा, मतलब सेटरिंग वेटरिंग, वो सब ठेकेदार का होगा। पैराफुट यानी कि बाउंड्री भी उसी ठेके में लगाएगा। मतलब जो कई ठेकेदार कहते हैं कि बाउंड्री का पैसा अलग से लूँगा, तो नहीं, वो भी आपका उसी ठेके में ही होता है। मालिक को सिर्फ मटेरियल लाने की है, जैसे कि ईंट, सीमेंट, बालू, सरिया। कुल मिलाकर इसमें खास बात ये ध्यान रखना है कि जो चीज़ मकान के अंदर लग गया, निकलने की चीज़ नहीं है, वो मकान मालिक का होता है। और जो सामान यूज़ करने के बाद वापस चला गया या टूट फूट गया तो ये सब सारी चीज़ें जो है वो ठेकेदार का होता है। तो दोस्तों, अब आपको समझ में आ गया होगा कि आप अपने मकान बनाने से पहले ठेकेदार से जब बात करें तो बात तय होने के बाद एग्रीमेंट अवश्य करवाएँ। एग्रीमेंट में आधार कार्ड एवं क्रेडिट कार्ड अवश्य मत शामिल करें। एक बात की और बात ध्यान रखें कि आप जितना भी बड़ा ठेकेदार से काम कराएँगे, उतना ही रेट महँगा होता जाएगा। यदि आप बड़े ठेकेदार से काम कराएँगे तो वो उसका काम देखने वाला एक मुंशी अलग रहता है, एक इंचार्ज अलग रहता है तो उसकी जो सैलरी है वो आपके ऊपर ही इंक्लूड किया किया जाएगा। क्योंकि वो जो ठेकेदार दोनों तीनों आदमी को जो सैलरी देता है तो वो अपने घर से नहीं देगा, वो रेट पे ही वो कर देता है मतलब बढ़ा देता है। करने की वो छोटा ठेकेदार है, वो ये सब मुंशी इंचार्ज नहीं रखता है, इसलिए वो कम रेट में भी काम पकड़ लेता है। इसलिए आपकी समझदारी इसी में है कि जो आप छोटे ठेकेदार से ही काम कराएँ। जो बड़े ठेकेदार होता है, उसी के यहाँ से काम करके फिर वो ठेकेदारी का काम करना चालू करता है। इसलिए आप कभी ये नहीं सोचें कि छोटा ठेकेदार का काम अच्छा नहीं रहेगा, बल्कि सच तो ये है कि बड़े ठेकेदार से अच्छा काम छोटे ठेकेदार ही करेगा, क्योंकि उसे अपनी मार्केट बनाना है और मार्केट बनाने के लिए छोटा ठेकेदार आपसे पैसा भी कम लेगा और काम भी अच्छा करेगा। तो दोस्तों, ये हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी मकान बनाने में असुविधा ना हो। Thank you.